बुद्ध के आगे हम पांच उपदेशों को देखेंगे कि जिन्हें वे प्रमुखता से पालन करने को कहते हैं। पहला उपदेश है उनका, प्राणी मात्र हिंसा से विरत रहना। बुद्ध कहते हैं हिंसा या हिंसक व्यक्ति कभी भी धर्म को नहीं जान सकता। धर्म को वही व्यक्ति जान सकता है जो निर्मल हो, जो पीड़ा को समझ सकता है, दुख का अनुभव कर सकता है, दर्द की अनुभूति कर सकता है, चाहे वह दर्द अपनी हो या पराई। कहीं पर किसी भी व्यवहार में हिंसा संवेदना को नष्ट कर देती है। संवेदना रहित मनुष्य कभी भी धर्म को नहीं समझ सकता है। मांसाहार भोजन जीव हत्या का शव होता है। वह जीव हत्या के दौरान उसे असहनीय पीड़ा होती है, क्योंकि कोई भी सजीव की मृत्यु होते समय उसे प्रचंड दुख का अनुभव करता है। यदि उसके शव को मानव स्वाद का अनुभव करे और उसकी पीड़ा के अनुभव को ना कर पाए, ऐसा मनुष्य कभी भी धर्म को नहीं समझ सकता है। केवल हिंसा से रहित मानव ही धर्म को समझ सकता है। इसलिए हिंसा को किसी भी रूप में स्वीकार नहीं करना चाहिए। बुद्ध दूसरा उपदेश देते हैं, चोरी करने या जिसे दिया नहीं गया है उसको लेने से विरत रहना। इस प्रकार के कृत्य से किसी दूसरे को हानि व दुख होता है, तो चोरी कर कभी भी सुख की प्राप्ति नहीं हो सकती है। आगे बुद्ध तीसरा उपदेश देते हैं, लैंगिक दुराचार या व्यभिचार से विरत रहना। पराई स्त्री से संबंध बनाना चरित्र को नष्ट करना होता है। इस प्रकार का संबंध अपने जीवन व परिवार को दूषित करता है। यह स्वभाव मनुष्य को हीन भावना व पतन की ओर ले जाता है और मनुष्य का जीवन अस्थिर हो जाता है और अस्थिर व्यक्ति में धर्म का नाश हो जाता है। बुद्ध के चौथे उपदेश में वो कहते हैं कि असत्य बोलने से विरत रहना, मनुष्य को असत्य बोलने से बचना चाहिए। झूठ बोलना विश्वास को धोखा देना होता है। झूठ बोलने से मनुष्य का नैतिक पतन होता है। मनुष्य की समाज में अविश्वसनीयता होती है। असत्य मनुष्य कभी भी सत्य का ज्ञान नहीं कर सकता।
अपने पांचवें उपदेश में बुद्ध कहते हैं, मादक पदार्थों से विरत रहना, जीवन को मादक पदार्थों से दूर रखना चाहिए। मादक पदार्थ जैसे शराब व नशीले पदार्थों का सेवन, इनका सेवन नैतिक, शारीरिक व आर्थिक पतन की तरफ ले जाता है। मादक पदार्थों के सेवन करने से व्यक्ति का स्वतः के ऊपर नियंत्रण समाप्त हो जाता है और अनियंत्रित व्यक्ति को कभी सत्य का ज्ञान नहीं होता है। तो इस प्रकार बुद्ध के पांच उपदेश जीवन को सार्थक बनाने के लिए परमा आवश्यक है। तो इस प्रकार बुद्ध के ये पांच उपदेश हैं जिन्हें मानना हर बुद्ध धर्म को मानने के लिए परमा आवश्यक है। इनके जानने के पश्चात ही व्यक्ति धर्म का सही ज्ञान कर सकता है। मनुष्य को बुद्ध धर्म का पालन करना चाहिए। इसके लिए बुद्ध धर्म में कहा गया है, बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि। मैं बुद्ध की शरण लेता हूँ, मैं धर्म की शरण लेता हूँ, मैं संघ की शरण लेता हूँ। बुद्ध का मार्ग ही सच्चे अर्थों में धर्म का मार्ग है। तो यह थी बुद्ध धर्म से जुड़ी थोड़ी सी रोचक जानकारी। मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि बुद्ध धर्म को विस्तार से जानने के लिए आप पूरा वीडियो देख सकते हैं। वीडियो का शीर्षक है भाग पाँच, Buddhism religion universe God and we. या आप डिटेल के सेक्शन में या प्लेलिस्ट में भी जाकर आप देख सकते हैं। इसमें विस्तार से बुद्ध धर्म के इतिहास, महात्मा बुद्ध की जीवनी, संदेश, प्रचार प्रसार व बौद्ध दर्शन के बारे में बताया गया है। तथा आप यह भी जान पाएंगे कि बुद्ध धर्म क्या सोचता है ब्रह्मांड के बारे में, ईश्वर के बारे में और खुद के बारे में, कि उसके क्या विचार हैं।
साथ ही साथ मैं आपसे पुनः एक और अनुरोध करूंगा कि दुनिया के अन्य धर्म का क्या इतिहास है, क्या मत है, क्या संदेश है, दुनिया के अन्य धर्म क्या सोचते हैं ब्रह्मांड के बारे में, भगवान के बारे में तथा अपने बारे में। इन सभी विचारों को विस्तार में जानने के लिए देखें, हिंदू धर्म के बारे में जानने के लिए देखें भाग एक, हिंदू धर्म ब्रह्मांड ईश्वर व हम, part one, Hindu religion universe God and we. यहूदी धर्म के बारे में विस्तार से जानने के लिए आप देखें भाग दो, यहूदी धर्म, part two, Judaism religion universe God and we. ईसाई धर्म के बारे में विस्तार से जानने के लिए आप देखें भाग तीन, ईसाई धर्म ब्रह्मांड ईश्वर व हम, part three, Christianity religion universe God and we. इस्लाम धर्म क्या सोचता है इसके बारे में उसके उसको विस्तार से जानने के लिए आप देखें भाग चार, इस्लाम धर्म ब्रह्मांड ईश्वर व हम, part four, Islam religion God universe and we. Buddhism religion क्या सोचता है उसके बारे में विस्तार से जानने के लिए आप देखें भाग पाँच, बुद्ध धर्म ब्रह्मांड ईश्वर व हम, part five, Buddhism religion universe God and we. और भाग छः में हम जानेंगे कि विज्ञान का क्या मत है, विज्ञान क्या सोचता है ब्रह्मांड के बारे में, ईश्वर के बारे में, वह खुद अपने बारे में। भाग छः, विज्ञान मत ब्रह्मांड ईश्वर व हम, part six, science universe God and we. आप सभी वीडियो के देखने के पश्चात निश्चित रूप से सबसे गूढ़तम प्रश्न ईश्वर, ब्रह्मांड व खुद अपने आप को बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। आप अभी अवश्य इस चैनल को लाइक करें, सकारात्मक कमेंट करें और ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ये बहुत अच्छी धर्म उपयोगी सटीक जानकारी आपको देगा। धन्यवाद।